Good morning students. Hope you all are good and healthy and studying well. In the previous video we were reading first aid tips, जिसमें हमने बहुत सारे टिप्स रीड किए थे। उन सब टिप्स से हम क्या कर सकते थे, माइनर इंजरीज को ठीक कर सकते थे। तो मेरे को पता है आपने सबने अच्छे से रीड किया होगा और उन सब टिप्स को अच्छे से समझा होगा ताकि कभी ऐसा हो तो हम उन्हें यूज़ कर सकें। अब today we will read new point, home is the best. Home is the best means हमारा घर सबसे बेस्ट है। वो क्यों है ये आप सबको पता है। हमारा घर देखो सबसे बेस्ट होता है क्योंकि वो हमें हर चीज़ से बचाता है। वो हम इसमें रीड करेंगे। Our house protects us from rain, storm, snow, heat and cold. हमारा घर, हमारा हाउस जो है वो हमें प्रोटेक्ट करता है किन सब चीज़ों से? रेन से, स्टॉर्म, स्नो, हीट, कोल्ड, इन सब से हमें बचाता है। जैसे बारिश आती है तो क्या होता है, हम घर के अंदर रहते हैं और इससे हम क्या है, सेफ रहते हैं। ऐसे ही स्टॉर्म या स्नो, हीट, कोल्ड कुछ भी हो, हम क्या है, अगर घर, घर के अंदर रहेंगे तो हम सेफ ही रहेंगे, प्रोटेक्ट रहेंगे। इसलिए हमारा घर सबसे बेस्ट होता है। बट घर बेस्ट तो है, बट उसे हमें कंफर्टेबल, सेफ हम उसको किस तरह से बना सकते हैं ये हम आगे के पॉइंट्स में जानेंगे। और कंफर्टेबल एंड सेफ हाउस किस तरह से होता है? First point is sunlight kills germs. देखो सनलाइट जो है वो जर्म्स को किल करती हैं, मतलब जर्म्स को मार देती हैं। There should be windows in a house to let in the sunlight. इसलिए हमारे घर के अंदर, घर में विंडोज़ होनी चाहिए ताकि सनलाइट जो है वो विंडोज़ से हमारे अंदर, घर में, हमारे रूम, हर रूम तक पहुंच सके और जो जर्म्स हैं वो सनलाइट से मर सके। तो इसलिए विंडोज़ ज़रूर होनी चाहिए ताकि सनलाइट एंटर हो सके। Next point, the floors of the kitchen and bathrooms should be sloping. देखो किचन और बाथरूम में जो फ्लोर होता है वो स्लोपिंग टाइप होना चाहिए, मतलब स्लोप वाला होना चाहिए, ढलान टाइप होना चाहिए, जिससे क्या होगा, this will allow water to flow out easily, जिससे वहाँ पे जो पानी होता है, क्योंकि बाथरूम और किचन में ही ज़्यादा पानी होता है, तो इन जगह जब पानी हो तो वो इजीली स्लोप के कारण, अ, बाहर निकल सके, बह सके। तो इसलिए फ्लोर जो है किचन और वॉशरूम का वो स्लोपिंग वाला होना चाहिए।
Next point, doors and windows should have wire netting to keep away flies and mosquitoes. देखो डोर्स और जो विंडोज़ है उसमें वायर नेटिंग होनी चाहिए। जो हमारी विंडोज़ होती हैं, डोर होता है, तो एक तो मेन गेट होता है, लेकिन हमें एक, अ, वायर नेटिंग वाला भी उसमें गेट लगाना चाहिए, जिससे क्या होगा, फ्लाइज या मस्कीटोज़ जो होते हैं, छोटे-छोटे मच्छर होते हैं, वो क्या है अंदर ना आ सके, क्योंकि अगर वो अंदर आएँगे ईजीली तो वो हमें काट लेंगे और हमें काटेंगे तो क्या है, हमें कोई सी भी डिजीज़ हो सकती है। तो इसलिए हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि गेट डोर्स पे और जो विंडोज़ हैं उन पे वायर नेटिंग डोर्स भी होने चाहिए। Next, an open space such as veranda और courtyard lets you enjoy fresh air. आपके घर में एक ओपन स्पेस होना चाहिए, जैसे वरांडा और कोर्टयार्ड होना चाहिए, जहाँ पर आप फ्रेश एयर फील कर सको, इंजॉय कर सको फ्रेश एयर को, वहाँ सीधी आपको फ्रेश एयर मिल सके। क्योंकि हम जब घर घर के अंदर अंदर रहते हैं तो फ्रेश एयर नहीं मिल पाती है हमें, बाहर से ही मिल पाती है। तो इस तरह से हमें एक ओपन स्पेस भी घर में रखना चाहिए। Next point, mosquitoes breed in dirty water and spread disease. देखो मस्कीटोज जो होते हैं वो डर्टी वाटर में, मतलब गंदे पानी में ही ब्रीडिंग करते हैं, मीन्स उनके बच्चे पैदा होते हैं, वहाँ नए मच्छर पैदा होते हैं। तो इसलिए हमें क्या है, अ, गंदे पानी को ज़्यादा टाइम तक नहीं रखना चाहिए, गंदे पानी को निकाल देना चाहिए। जब गंदा पानी रहेगा तो इससे क्या होगी, डिजीज़ भी ज़्यादा फैलती हैं। The kitchen and bathrooms drain should be properly covered. और किचन और जो बाथरूम का ड्रेन सिस्टम होता है, जहाँ से पानी जा रहा होता है, उसको प्रॉपरली कवर्ड करना चाहिए, खुला हुआ नहीं होना चाहिए, वो प्रॉपरली कवर्ड होना चाहिए, ताकि वहाँ से क्या है, कोई भी, अ, मतलब गंदगी नहीं आए, कोई जो होते हैं कुछ छोटे-छोटे इंसेक्ट्स एनिमल्स जो होते हैं वो ना आ पाए। तो इस तरह से हमें उन्हें कवर्ड रखना चाहिए। अब देखो ये जो हमने कुछ पॉइंट्स रीड किए, ये सब ऐसे पॉइंट्स हैं जिससे हम हमारे घर को कंफर्टेबल बना सकते हैं, सेफ बना सकते हैं और हम खुद को सेव कर सकते हैं। नेक्स्ट हमारा जो पॉइंट है वो है क्लीन हाउस। मतलब हम घर को क्लीन किस तरह से रख सकते हैं वो हम इसमें रीड करेंगे। First point, curtains protects us from dust and too much sunlight. Curtains से हम डस्ट से और सनलाइट यानी बहुत ज़्यादा सनलाइट से बच सकते हैं। आप सबके घर में कर्टेन्स होंगे, विंडोज़ पे लगे हुए होंगे, डोर्स में लगे हुए होंगे, तो क्या है, कर्टेन्स हमें लगाना चाहिए ताकि हम क्या है, इजीली डस्ट हमारे ऊपर ना आए, कर्टेन्स पे लगे। और, अ, ज़्यादा सनलाइट आती है तब भी हम कर्टेन्स को लगा देते हैं, तो क्या है, सनलाइट से भी हम सीधा बच सकते हैं। They must be washed regularly, और हमें इन्हें टाइम टाइम पे मतलब रेगुलरली इन्हें वॉश कर देना चाहिए।
Next, the floor should be swept and mopped every day. जो फ्लोर होता है उसे हमें स्वैप करना चाहिए, मॉप करना चाहिए। It means हमें डेली झाड़ू लगाना चाहिए और हर दिन इन्हें मॉप करना चाहिए, पोछा लगाना चाहिए, जिससे क्या है हमारा फ्लोर जो है वो क्लीन रहेगा, साफ रहेगा। Next, wash basins and bathrooms must be washed and clean daily. जो वॉश बेसिन्स होते हैं, बाथरूम होते हैं, वो वॉश होना चाहिए, वॉश करना चाहिए उन्हें और क्लीन रखना चाहिए डेली के daily. They must be kept dry, और इन्हें हमेशा ड्राई रखना चाहिए, सूखा हुआ रखना चाहिए, मतलब ये ज़्यादा गीला नहीं हो और जब भी गीला हो मतलब उसे साफ रखना चाहिए, ड्राई रखना चाहिए, कोशिश करना चाहिए कि वो ड्राई हो, क्योंकि अगर बाथरूम गीला होगा, वेट होगा, तो वहाँ क्या होगा, हम स्लिप हो सकते हैं, इसके चांसेस होते हैं, तो इसलिए हमें इसे ज़्यादा से ज़्यादा ड्राई रखना चाहिए। Garbage should not be thrown on the road. Garbage जो है वो हमें रोड पर नहीं फेंकना चाहिए। It should be put in covered dustbin, dustbins. तो हमें गार्बेज को कहाँ डालना चाहिए? कवर्ड डस्टबिन के अंदर। इस तरह का डस्टबिन होता है जिसमें हमें डालना चाहिए। Dustbin should be clean cleared every day. Dustbin जो होते हैं उसे हमें क्लियर करना चाहिए, मतलब क्लीन करना चाहिए, उसे साफ रखना चाहिए और हमें जो उसमें हमने गार्बेज इकट्ठा किया है उसे हमें डेली के डेली डाल देना चाहिए ताकि वो क्लियर रहे। The house should be white washed regularly. अब देखो, हाउस जो होता है हमारा घर, उसे भी हमें वाइट वॉश्ड करना चाहिए रेगुलरली, मतलब हमें आ, कुछ कुछ टाइम में, मतलब जैसे अधिकतर हम लोग क्या करते हैं, एक साल में वाइट वॉश करवा लेते हैं घर को, तो इस तरह से रेगुलरली हाउस को क्लीन कर देना चाहिए। तो हमने ये अभी कुछ पॉइंट्स रीड किए हैं जिससे हम घर को क्लीन रख सकते हैं। तो हमने आज पढ़ा कि होम जो है वो बेस्ट होता है, होम को हम किस तरह से क्लीन बना सकते हैं, कैसे कंफर्टेबल बना सकते हैं, ये कुछ पॉइंट्स हमने आज रीड किए। एंड I hope आपको सब समझ आ गया होगा। तो यहाँ पे हमारा चैप्टर फिनिश हो गया है। अब इसके हम नेक्स्ट वीडियो में आ, सारे जो एक्सरसाइज हैं वो देखेंगे, समझेंगे और उन्हें आप लोग अपनी बुक में कंप्लीट कर लीजिएगा। Okay, bye bye.